हिमाचल प्रदेश के कांगडा जिले में स्थित डॉक्टर राजेंदर प्रसाद राजकिये मेडिकल कॉलेज और अस्पताल टांडा में सीनियर्स ने जूनियर छात्रों के साथ रैगिंग की है बताया ये जा रहा है कि सीनियर प्रशिक्षू डॉक्टर्स ने नौ जूनियर प्रशिक्षू डॉक्टर्स को प्रताडित किया है नो जूनियर्स को बोईज होस्टल में बुलाया गया था फिर होस्टल के रूम नमबर 108 में इनकी रैगिंग ले गई इनके कपड़े उतरुआये गई और मारपीट की गई पूरे मामले की शिकायत नेशनल मेडिकल कमिशन से की गई फिर उसकी जाँच की गई अब मेडिकल कोलेज की एंटी रैगिंग कमिटी ने सभी आरोपियों पर एक्षन लिया है सभी चार ट्रेनी डॉक्टर्स साल 2019 और 2022 बैच के हैं टांडा मेडिकल कोलेज प्रशासर ने दो ट्रेनी डॉक्टर्स पर एक एक लाख रुपए जुर्माना भी लगाया है एक साल के लिए कक्षाओं और होस्टल से निश्कासित किया है जबकि दो अन्यों पर पचास-पचास हजार रुपए जुर्माना और छे महिने के सस्पेंशन के आदेश दिये गए हैं पूरे माम अन्यों के लिए जुर्मान गया जो अन्यों मिस बैच के और उसके तार मार्पीट की है जी सर्थ तो हमने एक तम से उतनी देर में हमें स्क्रोटी वाले का लिए जो बहाँ पोस्टे होता है और प्रेकार की यह जगराबर सकता है तो पुलिस के इंफॉर्म किया गया है दो मद्दमेजर्टे होए यह सारा मामला जो है एंटी लेगिंग करने कि को सौफ दिया है इसकी कंप्लेंट एंटी लेगिंग हल्प लाइन में भी है बहां से भी हमें बाद में मिला हमें अपना काम पर लेशुर करती है और एंटी लेटिने इसके संध्यान लेते हुए उ आपको यह मालूम होगा कि जो एक पच्चे का डेथ हो गया था रैगिं के बाद उसी की वज़ा से एक्ट बना है और इसका संग्यान सुप्रीम कोट में लिया था उस टाइम जो कमेटी बनी थी उनने बहुत ज्यादा डिटेल में दिया है कि रैगिं का क्या क्या फॉर्म होत रैगिंगी नौट जस्ट फीजिकल अब्यूज इसके वेंटल अब्यूज अब्यूज अधर बोड़ ऑफ रेगिंग हम देख सक्त कारवाई की है और जो भी बच्चे बागी है वो जी संझें कि अगर कोई भी जागिंगी में संजित पाया जाता है तो उसकी अगेंश एक